अचानक बैठे बैठे मन में कोई ख्याल आ गया और अनायास ही बोल दिया, मुझे तो ऐसा लगता है कि अब अगला साल जो है बिजनेस बहुत डाउन जाएगा। या अचानक बोल दिया ये आइटम अब बिकनी बंद हो जाएगी, मुझे लग रहा है कि आने वाले दो तीन साल तक इसकी जगह पर कोई दूसरी चीज़ बिकेगी। या परिवार के बारे में कुछ बोल दिया कि जी इसकी नीयत मुझे ख़राब लग रही है और ये कोई ना कोई धोखा देगा। कुछ भी बात हो सकती है, अच्छी या बुरी, निकलनी अनायास ही है। ये होता है राहु तीन वालों के साथ। जिनका राहु भाव नंबर तीन में होता है उनको कुदरत की तरफ से एक ये आशीर्वाद होता है कि उनकी Intuition पावर बहुत स्ट्रांग होती है। नमस्कार, मैं astrokewal. आज राहु भाव नंबर तीन, इसकी समस्याएं तो इतनी है नहीं, लेकिन फिर भी इसकी समस्याएं और उनके निवारण और इनकी खूबियां वो आपके सामने लाया हूं।
TsMadaan, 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 TsMadaan.
जिनकी लगन कुंडली में राहु तीसरे भाव में हो, वहां पर वैसे तो राहु को अच्छा ही माना जाता है, पर कुछ राशियां ऐसी हैं जिसमें राहु अपने अच्छे प्रभाव नहीं देते हैं। और अगर जन्म कुंडली में मंगल और बुध ये दोनों भी अच्छे हों तो राहु के परिणाम बहुत अच्छे हो जाते हैं। राहु को एक खास आशीर्वाद ही समझ लीजिए कि जिस व्यक्ति का यहाँ राहु होता है और अकेला होता है, उसकी Intuition पावर जो है ना वो बहुत ही स्ट्रांग होती है। वो कभी उसे सपना आ जाएगा किसी चीज़ को लेके, कभी वो वैसे ही बोल पड़ेगा, और अधिकतर जो उसकी Intuition होती है वो बिल्कुल सही होती है। इनकी वाणी में बड़ा दम होता है। अगर आप इनसे बहस करने लगें या ये किसी बात को बताने लगें या किसी बात पर लेक्चर करने लगें तो लोग मंत्रमुग्ध होकर सुनते हैं इन्हें। इनकी वाणी में बहुत दम होता है। इनकी पास एक दम जवाब देने की एक असीम शक्ति होती है।
इनकी इच्छा शक्ति भी बहुत कमाल की होती है। बहुत कुछ सोच लेते हैं, बहुत आगे का सोच लेते हैं, लेकिन कभी-कभी ये भ्रम में आ जाते हैं, जिस कारण से अपने भाई बहनों के साथ इनके जो रिश्ते हैं वो कोई बहुत बढ़िया नहीं होते हैं। अच्छा, एक रिश्ते की बात आई तो एक बड़ी ख़ास बात इनमें ये होती है कि इनका अपने पिता के साथ और इनके पिता का इनके साथ बहुत ही घनिष्ठ संबंध होता है। एक दूसरे को ये बहुत लाइक करते हैं, एक दूसरे की बहुत इज्जत करते हैं, लेकिन मन ही मन दोनों के विचार अलग होते हैं। ना तो ये खुद अपने पिता की किसी बात के साथ इत्तेफाक रखते हैं और ना ही इनके पिता ये समझते हैं कि इनकी सोच ठीक है। सोच का डिफरेंस होता है, लेकिन लोगों को नहीं पता लगता। थोड़े से इमोशनल फूल भी होते हैं ये, बहुत ज़्यादा इमोशंस में आ जाते हैं। अपनी इच्छा शक्ति से ये कुछ भी जीवन में हो जाए, ये बहुत कठिनाइयों को पार भी कर लेते हैं। और हाँ, जीवन में एक बारी ऐसा वक्त भी आता है जब इनके पास बहुत ही समझ लीजिए मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ता है, लेकिन एक चमत्कार भी ये होता है कि वो पहाड़ टूटने के बाद, वो मुसीबत आने के बाद ऐसा चमत्कार होता है कि इनके जीवन में एकदम उछाल आता है और ये सुख सुविधाएँ और सब चीज़ों से परिपूर्ण हो जाते हैं और बहुत ऊंचाइयों को छू लेते हैं। कभी-कभी ये सोच में इतने चले जाते हैं कि इनके लिए उस सोच से बाहर आना ना बहुत मुश्किल हो जाता है और इसके लिए इनको प्रयास करना ही पड़ेगा, नहीं तो ये एंजाइटी या डिप्रेशन के शिकार भी हो सकते हैं। इसलिए बाहर आने का ज़ोर तो लगाना ही पड़ेगा और उसके लिए बहुत अच्छा उपाय ये बनता है कि ये छोटे-छोटे ट्रैवल करते रहें, अपने शहर से किसी दूसरे शहर में महीने में एक आध बारी घूम आए, वो इनके मन को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करेगा। बड़ी कमाल की बात तो ये है कि कोई गलती हो जाए तो ये अपने से छोटे, चाहे उम्र में छोटे हों चाहे हैसियत में छोटे हों, सॉरी करने में एक मिनट भी नहीं लगाते। कोई इस मामले में इनको ये नहीं होता कि मैं क्यों इसके सामने सॉरी करूं।
अब कुछ इनके लिए मैं उपाय भी दे देता हूं जहां पर इनके प्रभाव कमज़ोर आ रहे हों या नेगेटिव आ रहे हों। देखो, जिनका भी राहु भाव नंबर तीन में हो, उनको अपने घर में कभी भी आइवरी यानी हाथी दांत की बनी चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि वो दुर्भाग्य लाती हैं। हाँ, एक पचास से सत्तर ग्राम का प्योर चांदी का हाथी ज़रूर घर में रख सकते हैं और उसकी ख्याल ये होना चाहिए कि उसकी जो सूंड है वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए। ऐसे को हाथी को अगर वो अपने घर में स्थापित करते हैं तो माना जाता है कि राहु के जो दुष्प्रभाव आ रहे हैं या जैसा भी राहु है ये और अच्छे प्रभाव देने लग जाता है। जैसे ये अपने आप को बहुत ही हाई क्लास प्रेजेंट करते हैं, इनका पहनावा, इनकी सिलेक्शन, इनकी प्रेजेंटेशन हर चीज़ की वो कमाल की होती है। और अगर इनके साथ मंगल और बुध भी आ जाएं तो आप समझ लीजिए सोने पे सुहागा। ये राहु अपने बेस्ट रिजल्ट्स देते हैं और किसी भी ऊंचाइयां तक ले जाते हैं। भाग्य पर ये बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करते हैं। बताना तो बहुत कुछ चाहता हूँ पर वीडियो लंबी हो जाएगी और मैंने कोशिश करके सारे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लिए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, मुझे सब्सक्राइब या फॉलो कर लीजिए और राहु तीन वाले या ऐसी ही आदत वाले अगर आपके कोई दोस्त या जानकार हैं तो उन्हें ये वीडियो फॉरवर्ड कर दीजिए। करेंगे ना?
TS Madan, TS Madan, TS Madan, TS Madan.